स्वागत है आप सभी का AP GYAN चैनल के न्यूज़ सेक्शन में। दोस्तों, एक समय था जब यूपीए सरकार में विदेशी मुद्रा भंडार की कमी के कारण लड़ाकू विमान राफेल का सौदा नहीं हो पाया था और अभी यह हाल है कि सभी इंटरनेशनल पेमेंट करने के बाद भी भारत के विदेशी मुद्रा भंडार में हर साल लगभग 20 परसेंट का इजाफा हो रहा है, जिससे कि इंटरनेशनल मार्केट में भारत की पकड़ मज़बूत हो रही है। और यही वजह है कि भारत अभी दुनिया में किसी भी प्रकार के हथियार को खरीदने की हिम्मत रखता है, किसी भी प्रकार का बिजनेस करने को हिम्मत रखता है। हमारे पड़ोसी देश पाकिस्तान, जहां विदेशी मुद्रा भंडार की कमी के कारण हर बार कटोरा लेकर खड़ा हो जाता है, कभी चीन के आगे तो कभी सऊदी के आगे तो कभी अमेरिका के आगे, क्योंकि भारत ने पाकिस्तान के कमर को पहले ही तोड़ के रख दिया है और अब चीन के नापाक मंसूबों को जवाब देने के लिए भारत ने चीन के सप्लाई चेन को भी तोड़ने का मन बना लिया है और भारत की इसी कोशिश और मंसूबों को लेकर के चीन घबराया हुआ है। खबर यह है कि चीन के सरकारी कंट्रोल्ड न्यूज़पेपर ग्लोबल टाइम्स ने लिखा है कि भारत जापान और अमेरिका के साथ मिलकर के चीन के सप्लाई चेन को तोड़ना चाहता है, जबकि चीन भारत के साथ बैठ करके इन मुद्दों को आपस में सुलझाना चाहता है। ग्लोबल टाइम्स ने आगे लिखा है, चीन के साथ भारत के व्यापारिक घाटे में लगभग तीन अरब डॉलर की कमी आई है, फिर भी भारत चीन के साथ व्यापारिक मुद्दों को सुलझाना नहीं चाहता। तो वहीं पर चीन के फाइनेंस मिनिस्टर ने कहा है कि भारत और जापान के साथ मिलकर के चीन के सप्लाई चेन को तोड़ने की कोशिश करेगा तो इसमें भारत का ही नुकसान है। इसलिए भारत को चीन के खिलाफ कदम उठाने की बजाय भारत को चीन के साथ मिलकर के काम करना चाहिए। फाइनेंस मिनिस्टर ने आगे कहा कि चीन भारत के व्यापार घाटे को कम करने की कोशिश में लगा हुआ है, लेकिन इसके लिए भारत को चीन के साथ व्यापार में अभी हाल ही के समय में आई टेंशन में कमी करनी चाहिए और चीन को सहयोग करना चाहिए। वैसे आपको बता दूँ कि चीन की खासियत यह है कि कभी भी वो अपना नुकसान दुनिया के सामने नहीं लाता। चीन को अभी भी भारी नुकसान हो रहा है हर मोर्चे पर। साथ ही साथ भारत के कदम से चीन को अपना ग्लोबल सप्लाई चेन टूटने का खतरा मंडरा रहा है, जिससे चीन घबराया हुआ है और वह अपना डर छुपाने के लिए ग्लोबल टाइम्स जैसे न्यूज़पेपर का यूज करता रहता है। और इन्हीं न्यूज़पेपर के जरिए चीन दुनिया को यह दिखाना चाहता है कि चीन तो भारत के साथ रिश्ते सुधारने में लगा हुआ है, बट भारत है कि चीन के साथ रिश्ते सुधारने के बजाय बिगाड़ रहा है। लेकिन भारत अभी किसी मूड में नहीं है कि चीन के साथ कोई कंप्रोमाइज़ किया जाए, क्योंकि चीन ने भारत के पीठ पर छुरा भोंका है, जिसका जवाब भारत अच्छी तरह से देना जानता है और दे रहा है, जिससे चीन तिलमिलाया हुआ है और भारत के खिलाफ प्रोपेगेंडा करने में लगा हुआ है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। प्लीज़ हमारा हौसला बढ़ाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। थैंक यू, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।